गेस्ट ब्लॉग पोस्टिंग क्या होता है, इसी के बारे में आज हम बात करने वाले हैं गाइज। और इस पर मैंने ब्लॉग पोस्टिंग पे ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो जिसमें स्टेप बाय स्टेप कैसे पब्लिश करते हैं उसका लिंक मैं आई बटन पर दूंगा, अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो जाके ज़रूर देख लीजिएगा। और आज मैं आपको अब डिटेल में बात करेंगे कि आखिर ब्लॉग पोस्टिंग क्या, गेस्ट ब्लॉग पोस्टिंग क्या होता है, कैसे सर्च करते हैं और कैसे ढूंढ के निकालते हैं कि वेबसाइट्स जहां पर अब आप, आप अपना कंटेंट जो है पब्लिश कर सकते हैं। डिटेल में बात करने वाले हैं, सिस्टम पर लेके चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि गेस्ट ब्लॉग पोस्टिंग क्या होता है और कैसे काम करता है।
तो आपको एक बार फिर से बता दे, देता हूँ कि आखिर Guest Blogging होता क्या है। जनरली बहुत ही सिंपल वर्ड्स में आपको मैं अगर समझाऊँ तो guest blogging is a content marketing and SEO technique where someone writes. ये समवन कौन है? ये समवन आप हैं जिसको अपना वेबसाइट प्रमोट करना है और जिसको बैकलिंक्स चाहिए, तो वो क्या करेगा बंदा? Publish a blog post on the third party website और blog to promote their personal और कॉर्पोरेट ब्रांड। जो third party website, third party ध्यान रखिए, थर्ड पार्टी वेबसाइट पे अपना ब्लॉग, अपना कंटेंट पब्लिश करेगा और वहाँ से उसे बैकलिंक मिल जाएगा आपकी वेबसाइट के लिए। तो कितने बैकलिंक्स लग सकता है ये डिपेंड करता है वेबसाइट टू वेबसाइट और कैसे सर्च करना है। अब मैं आपको वो चीज़ें बात करता हूँ, ठीक है। देखिए बहुत सिंपल तरीके से मैंने आपको बता बता दिया, आपका कंटेंट है, आप किसी और की वेबसाइट पर अपना कंटेंट पोस्ट करते हैं। तो आप बोलेंगे कि आखिर फिर वो हमारा कंटेंट अपने वेबसाइट पर क्यों पोस्ट करेगा? एक सवाल ये बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि अब मेरी वेबसाइट है, अब मैं बोलूँगा कि नहीं मैं तो अपनी वेबसाइट पे तो आपका कंटेंट नहीं पब्लिश करूँगा और क्यों बैकलिंक दूँ मैं आपको। तो ऐसी बहुत सारी वेबसाइट है जो कि बंदे खुद से कंटेंट नहीं लिखते हैं। समझ लीजिए कि मेरी एक वेबसाइट है, मैंने स्टार्टिंग किया ब्लॉग पोस्टिंग की वेबसाइट को, बट कुछ टाइम के बाद मुझे क्या हो गया कि मैं मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं इतने सारे ब्लॉग पोस्ट कर सकूं। तो मैंने क्या किया कि मैंने बोला कि आप लोग में से कोई भी अगर राइट टू अस कि अगर आप मुझे लिखिए कि आपको अपना कंटेंट अगर पब्लिश कराना है और बैकलिंक चाहिए तो मैं आपको बैकलिंक्स दूंगा। समझ रहे बात को, मैं आपको बैकलिंक्स दूंगा। तो इसलिए अब कंटेंट तो मुझे चाहिए अपने वेबसाइट को रैंक कराने के लिए, अपने टॉप पर रखने के लिए, तो इसके लिए मुझे क्या क्या चाहिए? कंटेंट चाहिए। अब कंटेंट चाहिए तो कंटेंट कौन देगा? तो आप जैसे जो लोग होंगे जिनको चाहिए कि अपनी वेबसाइट को पब्लिश कराना है, अपनी वेबसाइट को टॉप पर लाना है, तो आप लोग हमें कंटेंट प्रोवाइड करेंगे। अब मैं आपको बात करता हूँ कि आपको आखिर वो वेबसाइट आप सर्च कैसे करेंगे। समझ लीजिए आपका कोई भी जोनर हो, आपने कुकिंग है, आपका फिटनेस है, आपका Digital Marketing है, ये लिख दीजिएगा कुकिंग प्लस इन टाइटल कॉलन और राइट टू अस। जैसे आप ये लिख के सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी वेबसाइट्स दिख जाएगी यहाँ पे, ठीक है।
जिसमें सब में लिखा होगा write to us, write to us, write to us. अगर आपने यहाँ फिटनेस या Digital Marketing कर देंगे तो उससे रिलेटेड वेबसाइट्स जो हैं जो है कि यहाँ पे खुल जाती हैं और आप इनमें से आप चूज़ कर सकते हैं कि कौन सी वेबसाइट बेटर है। तो दो, दो तीन वेबसाइट्स मैंने खोल ली है। अब ये देखिए, एक ये है, एक ये है और एक ये है। हर वेबसाइट के कुछ ना कुछ टर्म एंड कंडीशंस होते हैं जिसको आपको मानना पड़ता है। तो वो टर्म एंड कंडीशंस वेबसाइट्स के रूल्स एंड रेगुलेशन सेक्शंस में लिखे होते हैं, या फिर आप जैसे खोलेंगे वो आपको दिख भी जाता है। तो कैसे जो मोटा मोटा चीज़ समझने वाली बात है कि कितने लेंथ तक का आप, आप कंटेंट डाल सकते हैं। जैसा इन्होंने लिखा है हज़ार से डेढ़ हज़ार तक आप वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और headings, sub headings, bullet points, ये सब सारी जो नॉर्मल चीज़ें हैं। और कुछ जो मैक्सिमम तीन से चार बैकलिंक्स ये प्रोवाइड कर देते हैं। और ये बैकलिंक्स क्वालिटी बैकलिंक्स होते हैं क्योंकि ऑलरेडी इनके वेबसाइट पर बहुत सारा ट्रैफिक आते रहता है, उससे रिलेटेड समझ लीजिए कुकिंग है तो कुकिंग से रिलेटेड इनके सारे कंटेंट है, तो लोग यहाँ पर आते रहते हैं, इनके कीवर्ड्स रैंक कर रहे होंगे, तो आपकी बट ऑब्वियस है कि आपका जो पेज होगा वो भी रैंक करने लगेगा और ट्रैफिक आएगा, तो आपके ट्रैफिक यहाँ से आपकी जो अपनी वेबसाइट होगा उस पर वहाँ चला जाएगा। तो ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स होती है। तो आप जैसे मैंने फूड का खुला हुआ है, कुकिंग का खुला हुआ है, तो फूड से रिलेटेड है, तो ये लोग कुछ कीवर्ड्स सजेस्ट भी कर देते हैं कि अगर आप इस पर लिखेंगे, जैसा कि मैं कुछ दिखा देता हूँ, जैसे ये ये देखिए, तो अगर आप इन सब टॉपिक्स पर लिखते हैं तो हमें, जैसे कि ये देखिए किचन एसेसरीज, ठीक है, अगर इस सब कीवर्ड्स पर लिखते हैं तो आप रैंक बहुत जल्दी करेंगे क्योंकि हमारा जोनर ही यही है, हम इसी टॉपिक्स पर ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो अगर आप इस पर लिखते हैं तो आपको फ़ायदा मिलेगा। सेम हर लोग जितने भी लोग हैं अपना अपना कीवर्ड्स, टाइटल्स वगैरह दे, देते रहते हैं कि अगर इस पर भी आप लिख सकते हैं, आप अपना कंटेंट भी हमसे हमें भेज सकते हैं। अब भेजने का तरीका बहुत सिंपल होता है। देखिए वो अपने इन्होंने अपना मेल आईडी दिया हुआ है कि आप अपने इस यहाँ पर मेल कर दीजिए, हम आपको कंटेंट आपका यहाँ पब्लिश कर देंगे। देखिए यहाँ पर इन्होंने कितने सारे कंटेंट पब्लिश किए हुए हैं। तो आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ता है, कुछ पेड होते हैं, कुछ फ्री होते हैं, तो हमें फ्री वाला करना है क्योंकि हमें गेस्ट पोस्टिंग्स है। तो बट जनरली ये पोस्ट हमेशा ही रहते हैं, ये हटाते नहीं है। कभी-कभी कुछ ऐसा होगा बाई चांस तो हटा सकते हैं। सिंपल तरीका है, बहुत ही ईजी प्रोसेस है। आप इनको कांटेक्ट करते हैं, आप अपना जो कंटेंट देते हैं वो फ्रेश कंटेंट देते हैं, कोई भी कॉपीड कंटेंट ये कभी पब्लिश नहीं करेंगे क्योंकि वो चेक ज़रूर करेंगे कि ये कहीं कॉपीड कंटेंट तो नहीं है। अगर कॉपीड कंटेंट होता है तो वो उसे डिसअप्रूव कर देते हैं, वो बोलते हैं कि आप अपना ये कंटेंट कहीं और पब्लिश कर लीजिए, हम पब्लिश नहीं कर सकते हैं अपनी वेबसाइट पे। तो ये भी चलता है। तो आपको जो कंटेंट देना है वो ओरिजिनल कंटेंट देना है और कंटेंट पूरा तैयार करके देना है कि आप इमेजेस लगाना है तो इमेजेस लगा लीजिएंगे आप, जैसे कि ये हाइपर लिंक बन रहा है तो हाइपर लिंक आप उस पर लगा के देंगे कि आप बस, क्योंकि वो बंदा सिर्फ कॉपी पेस्ट कर देगा, जहां आपको बोल्ड करना है वो आपने बोल्ड कर दिया, बुलेट पॉइंट्स देने हैं तो बुलेट पॉइंट्स दे दिए आपने, जिससे कि सामने वाला बंदा समझ सके कि आप क्या चाहते हैं, अपना कंटेंट कैसे पब्लिश करना चाहते हैं। तो ये सारी चीज़ें की गाइडलाइंस होती हैं वो आपको फॉलो करना है और उनको मेल कर देना है। पाँच से दस दिन का कुछ टाइम लेता है, वो हर वेबसाइट पर लिखा होता है कितना टाइम हम लेंगे पब्लिश करने में। इमेज के साइजेस भी लिखे होते हैं कि हम कितने साइज़ के इमेजेस, तो मतलब कि पाँच से दस वर्किंग डेज़ ऐसा कुछ बोलते हैं ये, और उसमें वो पब्लिश कर देते हैं आपका कंटेंट अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो। बाई चांस अगर कॉपीड कंटेंट रहता है तो वो मना कर देंगे साफ कि हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप समझ लीजिए ये तो ये जो लाइन होगा मैं कंटेंट ये अब डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप कर देख लीजिएगा। यहाँ पर समझ लीजिए कि मैं डालता हूँ Digital Marketing, ठीक है। अब Digital Marketing डाल दिया तो जितने भी Digital Marketing से रिलेटेड देखिए सारे के सारे वेबसाइट्स यहाँ पर आ गए। आपको जो भी जिसमें भी पब्लिश करना है आप उसको खोल के उनको कांटेक्ट करके कि हाँ मुझे मेरा कंटेंट है पब्लिश करना है, पहले कांटेक्ट कर लीजिएगा और फिर उसके बाद अपना कंटेंट आप उनको भेज दीजिएगा, ठीक है। फिर वो पब्लिश कर देते हैं, क्योंकि उनका मेल आना ज़रूरी है कि हाँ हम we are ready to publish, मालूम चला आप कंटेंट भेज दिया और आप इंतज़ार में बैठे हुए हैं और फिर आपकी तरफ से कोई जवाब ही नहीं आया उनकी तरफ से, तो फिर आपका आप वेट करते रह जाएंगे। तो इसी तरह और कोशिश कीजिए कि कंटेंट न्यू रखिए, फ्रेश रखिए, कहीं से कॉपी पेस्ट करके करेंगे तो आपकी बात नहीं बनेगी, ठीक है।
तो गाइज़ ये था टोटल वीडियो, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ जाते हुए एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। और आपने अभी तक मुझे मेरे Vlog Channel पर को सब्सक्राइब नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जाके एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना रखते हैं और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।